हेलो दोस्तों, Raman's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ आटे के लड्डू की रेसिपी। चलिए आगे बढ़ते हैं रेसिपी की ओर। देखिए, कढ़ाई गरम कर ली है, इसमें वन फोर्थ कप मैं घी डाल रही हूँ, साथ ही तीन चम्मच गोंद के डाल रही हूँ। देखिए, गोंद को अच्छे तरीके से पकने देंगे। जो गोंद होती है वो साबूदाने की तरफ फूल जाती है। इसको अच्छी तरीके से पका लें, उसके बाद निकाल दें। देखिए, इसे निकाल लेते हैं। इसे निकालने के बाद जो बचा हुआ घी है उसमें मैं आधा कप बादाम डाल रही हूँ और आधा कप काजू, साथ ही मैं आधा कप किशमिश डाल रही हूँ। इन तीनों को अच्छी तरीके से एक मिनट के लिए सेक लें। इसे सेकने के बाद देखिए, अच्छे से सेकने के बाद एक मिनट सेकने के बाद इसे निकाल लें। आप चाहें तो किशमिश को अलग से भी सेक सकते हैं। देखिए, साथ ही मैं एक कप मखाने डाल रही हूँ उसी घी में। मखाने को भी अच्छी तरीके से सेक लेंगे। मखाने को भी सेकने के बाद हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। देखिए, निकाल लिया है मैंने। इसके बाद मैं और वन फोर्थ कप घी और डाल रही हूँ और डेढ़ कप आटा डाल रही हूँ, मतलब एक कप और आधा कप। देखिए, डेढ़ कप आटा मैंने डाल दिया है। आटे को आपको लो मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरीके से सेकना है। पाँच मिनट तक इसी तरीके से सेकेंगे। देखिए, आटे के लड्डू में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है प्रॉपर तरीके से आटे को सेकना। साथ ही में सही तरीके से घी डालें। देखिए, आधा कप मैं घी और डाल रही हूँ, मुझे ड्राई लग रहा है आटा। इसे मिक्स कर लेते हैं, अच्छी तरीके से चलाते रहें। घी अगर आपको कम लग रहा है तो आप और ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से चलाने के बाद मैं आधा कप घी और डाल रही हूँ। आपको घी का भी ध्यान रखना है। अगर आप कम घी डालेंगे तो उससे क्या होगा, दो तीन दिन बाद जब आप स्टोर करके रखेंगे तो लड्डू खाने में उतने सॉफ्ट नहीं रहेंगे जितने होने चाहिए। अब इसको 10 से 12 मिनट के लिए अच्छी तरीके से लो फ्लेम पर सेक लें, जब तक जो हमारा आटा है वो ब्राउन कलर का नहीं हो जाता है, गोल्डन ब्राउन। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, पर कम से कम आपको इतना ब्राउन करना है कि जो आटे का कच्चापन है वो नहीं रहे। देखिए, आप देख सकते हैं जो हमारा आटा है वो घी छोड़ने लग गया है। हमारा आटा घी छोड़ने लग जाता है, हम गैस का फ्लेम ऑफ कर दें, उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। आगे के प्रोसेस कर लेते हैं। देखिए, एक जार ले लिया है, इसमें मैं टू थर्ड कप शक्कर डाल रही हूँ। शक्कर का आपको फाइन पाउडर बना लेना है। देखिए, मैंने बना लिया है, ग्राइंड करने के बाद आप देख सकते हैं। साथ ही एक और जार लिया है, इसमें काजू बादाम डाल दे रही हूँ। किशमिश मैंने अलग कर ली थी। देखिए, इसे भी हम पीस लेते हैं। देखिए, ये भी पाउडर फॉर्म में तैयार हो गए हैं ड्राई फ्रूट। देखिए, एक बड़ा बोल ले लिया है, इसमें ये जो ड्राई फ्रूट अपन ने पीसा था वो भी डाल दे रही हूँ। देखिए, अब ये जो गोंद है इसे भी और मखानों को भी, इन दोनों को साथ में पीस लूँगी। इसका भी प्रॉपर पाउडर तैयार कर लूँगी। इसे भी इस बाउल में डाल देते हैं। साथ ही ये किशमिश को भी मैं डाल दे रही हूँ। और ये जो हमारा आटा है अब थोड़ा ठंडा हो चुका है, इसे भी डाल देते हैं।
देखिए, मैंने डाल दिया है। अब प्रॉपर तरीके से आपको इसको मिक्स कर लेना है। इसमें दो मिनट लगेंगे, अच्छे तरीके से मिक्स करें ताकि जो ड्राई फ्रूट है वो प्रॉपर तरीके से जो आटा है उसमें मिक्स हो जाए और और अच्छा फ्लेवर दें। देखिए, इसी तरीके से मिक्स करने के बाद मैं इसमें थ्री फोर्थ कप शक्कर डाल रही हूँ जो हमने पीसी थी। देखिए, शक्कर डालने के बाद आपको ध्यान रखना है कि शक्कर जब डालें, जब जो हमारा आटा है वो थोड़ा ठंडा हो चुका है, गर्म में शक्कर नहीं डाली जाती है। देखिए, इसे प्रॉपर तरीके से मिक्स करने के बाद देखिए छोटे छोटे पोर्शन लेंगे और जो हमारे लड्डू हैं उसको बाइंड करते जाएंगे। देखिए, इसी तरीके से सारे लड्डू बना लेना है। मैं आपको एक और दिखा देती हूँ। देखिए, इसी तरीके से सारे लड्डू तैयार करने हैं आपको। और ये जो हमारे आटे के लड्डू हैं सारे बनकर तैयार हैं। इसे अपनी गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं।